Hello guys, क्या आप भी परेशान हैं facebook से? मतलब परेशानी का मतलब क्या होता है कि facebook जब आप चलाते हैं ना तो बहुत सारे ऐसे आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार जो आपकी जासूसी करने के लिए ना बड़ा facebook पे पीछे पड़े रहते हैं। क्या करता है, कौन कौन इसके फ्रेंड लिस्ट में है, कैसे है, और वो किसी और आईडी से, मतलब आपका फ्रेंड लिस्ट में नहीं है लेकिन वो क्या करते हैं कि वो कहीं ना कहीं एक जासूसी करने के लिए facebook पे आते हैं, आपके प्रोफाइल को सर्च करते हैं और वो देखते हैं सिर्फ जासूसी करने के मकसद से, उनका कुछ और दूसरा मकसद नहीं होता है। अगर ऐसे लोगों से आप अपने प्रोफाइल को बचाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो thank you दोस्तों, मेरा नाम है sagar और आप देख रहे हैं सागर टेक यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत आपके स्मार्टफोन पे मिल जाए। तो इससे क्या होने वाला है, इससे क्या होगा कि आपका जो facebook का प्रोफाइल है ना वो सुरक्षित हो जाता है, सिक्योर हो जाता है। कोई भी अनजान व्यक्ति किसी भी तरीके से आपके प्रोफाइल के अंदर घुस नहीं पाता है, क्योंकि क्या होता है, आपके प्रोफाइल के अंदर जाता है अननोन पर्सन, आप उसको जानते नहीं हैं, आपका बहुत सारा फोटोज़ होता है, वो फोटो को निकाल करके एडिट करके और उसका गलत इस्तेमाल भी करते हैं, ऐसा केसेस भी आया हुआ है। तो इससे बचने के लिए एक उपाय है और वो उपाय ही मैं आज आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो इस काम को करने के लिए facebook ने एक बहुत अच्छा फीचर्स दे के रखा है अपने facebook में। अगर उसका इस्तेमाल आप करते हैं तो आप अपने जो प्रोफाइल है उसको बचा सकते हैं, आपका जो फोटोज़ है उसको बचा सकते हैं, आपके जो डेटा है, वीडियोज़ है, मैसेजेस है, इन सारे चीज़ों को बचा सकते हैं अनजान व्यक्ति से या वैसे लोगों से जो सिर्फ और सिर्फ आपके प्रोफाइल पे सर्च करने के लिए आते हैं, रिसर्च करने के लिए आते हैं, जासूसी करने के लिए आते हैं, ऐसे लोगों से उसको आप बचा सकते हैं। और ये जो facebook फीचर्स है, इसका नाम है facebook profile lock features. अगर आप इस फीचर्स को इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने facebook account को सुरक्षित रख सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि इस जो feature Facebook profile lock feature है, इसको आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको करके यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसका जो फ़ायदा था वो तो मैंने आपको बता दिया, अभी हम लोग देख लेते हैं इसको आप कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप भी Facebook लॉक प्रोफाइल पिक्चर को अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या करें कि अपने facebook में लॉग इन कर लें।
और लॉगिन करने के बाद जो आपका प्रोफाइल पिक्चर है उस पर जा कर के क्लिक करें। प्रोफाइल का जहां ऑप्शन मिलता है ना, उस पर जा कर के आप एक बार टैप करें, एक बार क्लिक करें वहां पे। और जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे ना, आपका प्रोफाइल का ऑप्शन खुल के आएगा और वहां पे एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन लिखा हुआ मिलेगा। और एडिट प्रोफाइल के बगल में आपको 3 डॉट मिलेगा, ऐसे 1 2 3, तो 3 डॉट मिलेगा। उस डॉट पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही वहां पे आप क्लिक करते हैं, आपको वहां पे एक ऑप्शन दिखाई देगा लॉक प्रोफाइल का। और इस लॉक प्रोफाइल का जो ऑप्शन दिख रहा है, अब आप चाहें तो इस लॉक प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप इस प्रोफाइल लॉक फ्यूचर वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद आपको वहां पे पूरा डिटेल्स मिल जाएगा कि फ्यूचर ये फेसबुक लॉक प्रोफाइल जो फीचर्स है उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या फ़ायदे हैं, वो पूरा का डिटेल्स वहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। ऐसे मैंने आपको इस वीडियो में पूरा का पूरा डिटेल्स बता दिया है, फिर भी अगर आप अपनी संतुष्टि चाहते हैं तो उस जगह में जा करके उसका डिटेल्स आप स्टडी कर सकते हैं। और इसके बाद आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अगर नहीं पढ़ना चाहते हैं तो कोई भी बात नहीं है। लेकिन वहीं पे नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉक your profile, तो उस ऑप्शन पे जाके आप क्लिक कर दीजिए। और जैसे ही उस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपका facebook प्रोफाइल पूरी तरह से लॉक हो जाता है, सिक्योर हो जाता है। तो दोस्तों, कैसा लगा ये जानकारी आपको facebook लॉक प्रोफाइल के बारे में? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।